हेलो स्टूडेंट, कैसे हो बेटा? बढ़िया चल रही है आपकी पढ़ाई? तो देखो बेटा, हम लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था इफेक्ट ऑफ प्रेशर। इसका मतलब हमने स्टेट ऑफ मैटर जो है उसको चेंज करना सीख लिया। तो हमने इस टॉपिक में दो पोर्शन कंप्लीट कर लिए, एक तो स्टेट ऑफ मैटर और second change in state of matter. आज हम बात करेंगे पॉइंट नंबर थ्री। तो आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर का पॉइंट नंबर थ्री है Evaporation. तो आज हम Evaporation के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या होता है Evaporation. तो सिंपल सी बात है, हमने बॉइलिंग पॉइंट के बारे में डिस्कस किया, तो बॉइलिंग पॉइंट के सिमिलर Evaporation है। Evaporation का मतलब होता है वही कि लिक्विड से गैस बनाना, अर्थात लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करना ही क्या है, Evaporation है। तो सबसे पहले तो हम इसकी डेफिनेशन लिखेंगे, क्या होती है इसकी डेफिनेशन। तो डेफिनेशन हो गई चेंज ऑफ लिक्विड, अर्थात लिक्विड को चेंज करना इनटू वेपर, वेपर के अंदर, change of liquid into vapour at any temperature, किसी भी टेम्परेचर पर, बिलो इट्स बॉइलिंग, अर्थात बॉइलिंग पॉइंट, अर्थात उसके बॉइलिंग पॉइंट से बिलो टेम्परेचर पर, पर लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट करना Evaporation कहलाता है। तो ध्यान दे, किसको बोलते हैं Evaporation? Change of liquid into vapour, अर्थात लिक्विड को वेपर में किसी भी टेम्परेचर पर, बट उसका टेम्परेचर बॉइलिंग पॉइंट से लेस होना चाहिए, उसी को हम कहते हैं Evaporation. अब हम इस Evaporation को एक्सप्लेन करने के लिए हम दो टर्म्स पढ़ेंगे। एक टर्म्स तो अभी आप कह रहे हो बॉइलिंग, और एक टर्म्स आपकी क्या हो गई, Evaporation. अब दोनों टर्म एक जैसी है, बट दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। वो देखो, बॉइलिंग का मतलब क्या होता है? बॉइलिंग का मतलब होता है कि वही लिक्विड जो होता है उसको गैस में चेंज करना, और Evaporation का मतलब भी यही होता है क्या कि बेटा लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करना। तो दोनों का सेंस तो एक ही है, बट दोनों में बहुत फ़र्क है। क्या फ़र्क है वो तो देखो। तो अगर हम बात करें सबसे पहले बॉइलिंग पॉइंट, तो बेटा बॉइलिंग पॉइंट एक साइंटिफिक प्रोसेस है, अर्थात साइंटिस्ट के द्वारा किया हुआ एक प्रोसेस है ये। तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे, ये एक आपका साइंटिफिक प्रोसेस है बेटा। क्या है बेटा ये? एक साइंटिफिक प्रोसेस है। और आपका अर्थात ये हम बॉइलिंग पॉइंट जो है, बॉइलिंग वो किसी को हम जब करेंगे तब ये प्रोसेस होगा, अपने आप नेचुरल नहीं होगा। जबकि Evaporation एक नेचुरल प्रोसेस है, ध्यान रखना ये एक नेचुरल प्रोसेस है, जबकि ये नेचुरल प्रोसेस नहीं है, इसे तो हमें खुद को करवाना होता है। जैसे मैं एक्सप्लेन करूं, जैसे आपने पानी को रख दिया, पानी को एक कटोरे में रखकर आपने धूप में रख दिया, तो हम देखते हैं कि थोड़ी देर बाद में उसके अंदर पानी थोड़ा बहुत कम हो जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, वो बॉयल नहीं हुआ बेटा, वो इवेपोरेटेड हुआ है। अर्थात उस आपके जो पानी है उसमें से कुछ क्वांट अमाउंट उसकी क्या हो गई, वेपर बन गई। और बॉइलिंग का मतलब क्या है, उस कटोरे में पानी रखकर उसको हमने गर्म किया है और 100 डिग्री पर जब उसको हम गर्म करेंगे तब जाकर वो बॉईल होगा। तो इसका मतलब बेटा बॉईल और Evaporation प्रोसेस तो एक जैसे हैं, बट इनमें बहुत फर्क है। ये साइंटिफिक प्रोसेस है, ये आपका नेचुरल प्रोसेस है। पहला डिफरेंस तो यह है। सेकंड डिफरेंस ये है कि सर बॉइलिंग जो होता है वो एक बल्क फिनोमिना होता है। क्या होता है ये? एक बल्क फिनोमिना होता है। जबकि आपका Evaporation जो होता है वो बेटा बल्क नहीं होता, वो एक सरफेस फिनोमिना होता है। ध्यान रखना, ये एक सरफेस फिनोमिना है, ये एक बल्क फिनोमिना है। क्या सेंस है इसका मतलब? अर्थात ये केवल सरफेस वाले पार्टिकल्स पर होता है, जबकि ये सरफेस वाले नहीं, अंदर के सभी पार्टिकल्स पर होता है। कहने का मतलब जब आपका लिक्विड बॉईल होगा तो उसमें सभी पार्टिकल्स का टेम्परेचर एक जैसा होगा और वो बॉईल होकर सीधा लिक्विड टू गैस कन्वर्ट होगा। बट Evaporation सरफेस फिनोमिना, यहाँ पर केवल पार्टिकल अर्थात आपके लिक्विड के सरफेस के जो पार्टिकल है वही केवल इवेपोरेट होते हैं, अंदर वाले पार्टिकल इवेपोरेट नहीं होते। आगे नंबर थ्री, नंबर थ्री अगर हम बात करें तो बॉइलिंग पॉइंट के लिए हमेशा मोर एनर्जी की रिक्वायर्ड होती है, मोर रिक्वायर्ड एनर्जी या हीट है तो उसकी, तो यहाँ पर एनर्जी और हीट की मोर रिक्वायर्ड होती है। जबकि अगर हम बात करें बेटा यहाँ पर, तो यहाँ पर लेस रिक्वायर्ड हीट या फिर एनर्जी। तो ध्यान रखना आपका जो बॉइलिंग होता है उसके लिए हमेशा मोर एनर्जी की रिक्वायर्ड होती है, क्योंकि आपको पता है बॉइलिंग पॉइंट पर जब तक उसका बॉयल पॉइंट नहीं आ जाएगा तब तक आपका लिक्विड वेपर या गैस नहीं बनेगी। जबकि Evaporation में ऐसा नहीं होता, Evaporation अपने बॉइलिंग पॉइंट के बिलो भी हो सकता है। तो इसका मतलब इनका नेक्स्ट जो डिफरेंस हो गया वो क्या हो गया कि यहाँ पर आपका जो भी लिक्विड है वो गैस में कन्वर्ट होगा केवल उसके बॉइलिंग पॉइंट पर। तो, उम, उम, change liquid into vapour only boiling point temperature. अर्थात यहाँ पर आपका कोई भी जो लिक्विड है वो अगर वेपर में चेंज हो रहा है तो वो उसके ओनली बॉइलिंग पॉइंट पर ही होगा। जैसे अगर मैं एग्जांपल की बात करूँ वाटर, तो आपको पता है कि वाटर का बॉइलिंग पॉइंट है 100 डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसका मतलब वाटर 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही लिक्विड से गैस बनेगा। जबकि Evaporation में अगर मैं बात करूं तो Evaporation में आपका लिक्विड वेपर में बिलो बॉइलिंग पॉइंट, तो ये क्या होता है, वेल बिलो बॉइलिंग पॉइंट, अर्थात ये बॉइलिंग पॉइंट से नीचे ही हो जाता है। जैसे मैं वाटर में बात करूं, अभी जैसे मैंने एक्सप्लेन किया था कि हमने एक जो भी आपका कोई भी बाल्टी है उसमें वाटर रखा है, उसको हमने धूप पे रखा है तो उसमें पानी भी इवेपोरेट हो रहा है, बट वहाँ पर टेम्परेचर 100 नहीं है फिर भी ये हो जाता है। तो कहने का मतलब यह है कि Evaporation जो होता है वो हमेशा, Evaporation जो होता है वो हमेशा बॉइलिंग पॉइंट से नीचे होता है, जबकि आपका बॉइलिंग जो होता है वो हमेशा उसके बॉइलिंग पॉइंट पर ही होता है। अब आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब हम यहाँ से इसको एक्सपेरिमेंटल अर्थात बॉइलिंग और Evaporation को हम एक्सपेरिमेंटल जो है एक्सप्लेन करते हैं। तो देखिएगा अब हम इसको एक्सपेरिमेंटल एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो एक्सपेरिमेंटल एक्सप्लेन करने के लिए मैंने ये बीकर लिया है, ये बीकर है, और इस बीकर के नीचे हमने ये लैंप लगा दिया, ये लैंप लगा दिया। तो ये तो आपका लैंप हो गया। और इस बीकर के अंदर हमने ये जो भी आपका लिक्विड है वो लिक्विड ले लिया, ये लिक्विड आपका हो गया। अब आप देखो इसको जब हम हीट करेंगे तो हीट करने पर आपको पता लैंप से इसको क्या होगी, मोर एनर्जी प्रोवाइड होगी। तो यहाँ पर मोर एनर्जी प्रोवाइड होने पर ये क्या होगा, वेपर बनेगी, इसकी एस से वेपर बन जाएगी। तो ये आपका लिक्विड किसमें कन्वर्ट हो रहा है, वेपर में। बट ये प्रोसेस तब पॉसिबल है जब इसको हम हाई एनर्जी देंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, तो यहाँ पर होगी required high energy, required high energy for vapour, अर्थात वेपर के लिए यहाँ पर हाई एनर्जी की रिक्वायर्ड होती है। अब देखो इधर Evaporation में हमने कहा था कि ये सरफेस फिनोमिना है, ये बल्क फिनोमिना है। क्यों कहा बल्क? क्योंकि जब इसको हम पूरे को हीट करेंगे तो इसके अंदर के यहाँ से ये सारे पार्टिकल्स गर्म होंगे, और जब इसके ऑल पार्टिकल्स गर्म होंगे, हाई एनर्जी लेंगे तो ही वेपर में कन्वर्ट होगा। बट हमने कहा था कि this is the surface phenomena, ये सरफेस फिनोमिना है। तो इसके लिए हमने क्या किया, जैसे इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने ये कोई भी अपरेटस ले लिया और इसके अंदर ये हमने ये लिक्विड भर दिया, वाटर ही मान लो कुछ भी, ये लिक्विड है, ये लिक्विड है। अब आपको पता है इस लिक्विड के अंदर ये पार्टिकल्स हैं, तो इसकी सरफेस पर भी पार्टिकल्स होंगे। ये आपके, अ, पार्टिक-, surface particles of surface particles या मॉलिक्यूल्स ऑफ लिक्विड है, जो भी लिक्विड है उसके सरफेस पार्टिकल्स या मॉलिक्यूल्स हैं। और इसके अंदर भी पार्टिकल्स होंगे, जैसे अंदर भी पार्टिकल्स हैं। अब आपको पता है कि अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो भी वाइब्रेट करेंगे, बट आप देखिएगा अंदर के पार्टिकल्स पर चारों डायरेक्शन में, मतलब ऑल डायरेक्शन में फोर्स इक्वल है। जैसे ये वाइब्रेट किया इधर तो इधर कोलिजन होगी, टक्कर होगी, फिर ये इधर जाएगा, इधर कोलिजन होगा, फिर ये डायरेक्शन चेंज करके इधर जाएगा, कोलिजन होगा, फिर डायरेक्शन चेंज करेगा, तो इसके अंदर ऑल डायरेक्शंस में इस पर कोलिजन होगी, लेकिन सभी डायरेक्शन में यहाँ पर जो बैलेंस होगा वो इक्वल होगा। बट आप जरा देखो कि इसके जो सरफेस के पार्टिकल्स हैं, ये सरफेस पार्टिकल्स हैं, ये सरफेस पार्टिकल्स पर केवल जो फोर्स है वो नीचे की साइड से लग रहा है, केवल एक ही साइड फोर्स लग रहा है नीचे की तरफ से। जैसे ही हम इसको थोड़ी बहुत हीट देंगे, थोड़ी बहुत हीट देते ही ये पार्टिकल्स यहाँ से बताओ किस में कन्वर्ट हो जाएंगे बेटा, वेपर में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब जैसे ये सरफेस वाले पार्टिकल्स वेपर में कन्वर्ट हुए, फिर नीचे से पार्टिकल वापस सरफेस पे आ जाएंगे, फिर वो हीट होंगे, फिर वो वेपर में कन्वर्ट हो जाएंगे, फिर नीचे से पार्टिकल सरफेस पे आएंगे, वो फिर वेपर में कन्वर्ट होंगे और वो वहाँ से रिमूव होते जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि Evaporation जो होता है वो एक सरफेस फिनोमिना है, उसके अंदर सरफेस वाले पार्टिकल्स रिमूव होते हैं और उनको रिमूव करने के लिए यहाँ पर जो है लार्ज एनर्जी की रिक्वायर्ड नहीं होती। तो हम क्या लिखेंगे, ये आपके जो सरफेस वाले पार्टिकल्स हैं इनके लिए, तो इनके लिए लिखा जाएगा heat absorb from surrounding and change into vapour. कहने का मतलब है कि इनके अंदर लूजली बॉन्डेड है, इसलिए इनको SURROUNDING से ही इतनी एनर्जी मिल जाती है, सफिशिएंट एनर्जी ऑब्टेन होती है, जिससे ये तुरंत एनर्जी को लेकर क्या हो जाते हैं, वेपर में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो अब इनका यहाँ से कंक्लूजन क्या है, तो वो देखिएगा कंक्लूजन। तो यहाँ पर कंक्लूजन यही है कि जब तक सारे पार्टिकल्स एक हाई एनर्जी ऑब्टेन नहीं करते तब तक वो वेपर में कन्वर्ट नहीं होते, और ये सारा काम उसके बॉइलिंग पॉइंट पर ही पॉसिबल है। तो यहाँ लिखा जाएगा all Particles of liquid absorb high energy, अर्थात लिक्विड के जितने भी पार्टिकल्स हैं वो सारे के सारे हाई एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं। और जब वो सारे हाई एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, when absorb high energy then leave system, और जब वह सभी हाई एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं तभी सिस्टम को छोड़ते हैं, अर्थात तभी वो किसमें कन्वर्ट होते हैं बेटा, वेपर में कन्वर्ट होते हैं। इसलिए इसको हमने साइंटिफिक और बल्क फिनोमिना बोला था। अब आ जाओ यहाँ पर, अभी हमने इसके लिए कहा था कि ये नेचुरल है, अपने आप होगा, आपको करने की जरूरत नहीं है। और सरफेस फिनोमिना है क्योंकि यहाँ पर सरफेस के पार्टिकल्स आपके SURROUNDING से एब्जॉर्ब करके हीट को और इवोपोरेट हो जाते हैं। तो यहाँ से क्या डेफिनेशन होगी वो देखिएगा। Evaporation is a surface phenomena. Evaporation एक सरफेस फिनोमिना है इन विच, जिसके अंदर मॉलिक्यूल और पार्टिकल्स ऑफ सरफेस, अर्थात जिसके अंदर आपके सरफेस के मॉलिक्यूल और जो पार्टिकल्स होते हैं किसके, ऑफ लिक्विड, लिक्विड के सरफेस के जो मॉलिक्यूल और पार्टिकल्स होते हैं वो एनर्जी गेन करते हैं कहाँ से, SURROUNDING से। Of liquid gain energy from surrounding and change into vapour is called vaporisation. तो ध्यान रखना यहां पर क्या होगा कि यहां पर आपके अंदर कि Evaporation सरफेस फिनोमिना है, ये जो सरफेस पार्टिकल्स होते हैं ये लेस बॉन्डेड होते हैं, लूज बॉन्डेड बोल दो, लूज बेटर वर्ड है, L O double S, loose bonded है। और ये लूज बॉन्डेड होने की वजह से इनको लेस एनर्जी की रिक्वायर्ड है, और जैसे इनको एनर्जी मिलेगी ये तुरंत एनर्जी को लेकर यहाँ से क्या होंगे, इवोपोरेट हो जाएंगे, अर्थात वेपर में कन्वर्ट हो जाएंगे। फिर नीचे के पार्टिकल सरफेस पे आएंगे, वो फिर लेस बॉन्डेड होंगे, फिर वो एनर्जी ऑब्टेन करेंगे SURROUNDING से, फिर वेपर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ऐसे प्रोसेस को हम Evaporation कहते हैं। तो ये आपके बॉइलिंग और Evaporation में डिफरेंस कंप्लीट होता है। आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब हम फैक्टर अफेक्टिंग ऑफ Evaporation के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिएगा बेटा, अब हम डिस्कस करेंगे यहाँ से फैक्टर affecting evaporation, वो फैक्टर जो Evaporation को इफेक्ट करते हैं, जिन जिन से आपका Evaporation इफेक्ट होता है। तो सबसे पहला पॉइंट है सरफेस एरिया। सबसे पहला जो पॉइंट है और सबसे जो कॉमन है वो है सरफेस एरिया। बताओ सरफेस एरिया जो है वो Evaporation को कैसे डिपेंड, कैसे इफेक्ट करता है, और सरफेस एरिया भी किसका, लिक्विड का। तो देखिएगा rate of evaporation, rate of evaporation is directly proportional to surface area of liquid. अर्थात Evaporation की जो रेट होती है बेटा वो लिक्विड के सरफेस एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसका सेंस क्या है? इसका सेंस यह है कि अगर सरफेस एरिया मोर होगा तो बताओ Evaporation भी क्या होगा, मोर होगा। ये बेटा मैंने जो ऊपर की तरफ एरो लगाया ये इंक्रीजिंग को बताता है, बढ़ना, अर्थात एरिया बढ़ेगा तो Evaporation बढ़ेगा। और अगर सरफेस एरिया डिक्रीज होगा तो बेटा आपका Evaporation भी डिक्रीज होगा। तो देखिएगा अब मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। बहुत सिंपल मेथड है बेटा, आपके डेली लाइफ में भी इसको हम यूज करते हैं। तो सुनना, जैसे मैंने क्या किया कि ये एक टेस्ट ट्यूब ले ली ग्लास की, और इस टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने ये पेट्रोल रख दिया, ये पेट्रोल भर दिया, ठीक है बेटा। और अब हमने एक चाइना डिस्क लिया है, इतना ये चाइना डिस्क लिया है, और इस चाइना डिस्क के अंदर अब ये पेट्रोल डाल दिया, ये चाइना डिस्क है और ये आपका टेस्ट ट्यूब है। आप बताओ इन दोनों में से Evaporation दोनों में होगा, बट आप जरा देखिएगा यहाँ पर जो आपका ये सरफेस है, इस सरफेस का एरिया इतना है, जबकि आप जरा देखो यहाँ पर सरफेस एरिया इतना है। अब बताओ अगर यहाँ सरफेस एरिया ज़्यादा है तो Evaporation ज़्यादा होगा, इसलिए यहाँ से लिक्विड जो है तुरंत वेपर बनकर ऊपर उठ जाएगा, जबकि यहाँ पर Evaporation क्या होगा, थोड़ा स्लो होगा। वैसे मैं और समझाना चाहूँ तो बेटा हम जो चाय पीते हैं टी, अब एक चाय गिलास में एक चाय को आप कटोरी में डाल दो, बताओ दोनों में से ठंडी कौन सी होगी पहले? तो बेटा ठंडी पहले कटोरी वाली होगी। क्यों? क्योंकि उसमें सरफेस एरिया ज़्यादा है। अगर उसमें सरफेस एरिया ज़्यादा है तो वहाँ पर जो Evaporation है वो ज़्यादा हो रहा है, अर्थात एनर्जी ज़्यादा बाहर आ रही है, इसलिए वो जल्दी ठंडा होता है, जबकि गिलास में जो चाय है वो लेट ठंडी होती है। और अगर मैं एक्सपेरिमेंटल आपको समझाना चाहूँ तो आपको पता है कि जो कपड़े होते हैं, आप बताओ जैसे आप ही अपने कपड़े, जैसे आपका जो तौलिया जिसे आप अपने यूज करते हो, उस तौलिए को जब हम सुखाते हैं तो क्या उसको फैला के सुखाते हैं या उसको फोल्ड करके सुखाते हैं? आप उसको फोल्ड करके रखो, क्या वो सूख जाएगा? नहीं। तो हमेशा कपड़ों को भी कैसे सुखाया जाता है बेटा? फैला कर। क्यों? क्योंकि कपड़े को फैला के सुखाने से उसका सरफेस एरिया बढ़ता है। अगर उसका सरफेस एरिया बढ़ेगा तो बेटा Evaporation बढ़ेगा, और अगर Evaporation बढ़ेगा तो आपको पता है क्या है, वो जल्दी सूख जाएगा। तो इसी चीज़ से ये एक्सप्लेन होता है कि सरफेस एरिया बढ़ने के साथ साथ Evaporation बढ़ता है। तो इसका जो यूज है वो है washed cloth, washed cloth for drying up we spread them. हम जब भी गीले कपड़ों को सुखाते हैं तो उनको फैलाकर ही सुखाते हैं, क्योंकि फैला के सुखाने से क्या होगा, उनका सरफेस एरिया बढ़ जाएगा और सरफेस एरिया बढ़ने से Evaporation भी क्या होगा बेटा, बढ़ जाएगा। इसी के साथ आपका ये पॉइंट नंबर फर्स्ट कंप्लीट होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब हम सेकंड फैक्टर के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिएगा बेटा पॉइंट नंबर टू, और पॉइंट नंबर टू में आता आपका टेम्परेचर। ध्यान रखना टेम्परेचर के लिए अगर मैं बात करूंगा तो rate of evaporation is directly proportional to temperature. तो ध्यान रखना Evaporation जो होता है वो डायरेक्टली टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका सेंस है कि बेटा अगर टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो Evaporation भी इंक्रीज होगा, और अगर टेम्परेचर डिक्रीज होगा तो बेटा Evaporation भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो क्या सेंस है? और वैसे भी एक्सपेरिमेंटल आपको पता है। एक बात बताओ कि Evaporation का मतलब हमने कहा कि लिक्विड का गैस में बदलना। तो बताओ सर्दियों में और गर्मियों में, विंटर और समर की मैं बात करूं तो ज़्यादा वेपर कहाँ बनती है? आपको पता है कि जैसे हमने धूप में पानी, जैसे हमने क्या किया, अब की बार ये कोई भी गिलास है, इसमें ये पानी रख दिया, ये रखा है हमने धूप के अंदर, मतलब ये बाहर रख दिया ओपन, और ये वाला हमने कमरे में रख दिया। बताओ इन दोनों में से किसके अंदर पानी जो है उसकी वेपर ज़्यादा बनेगी? ये रूम के अंदर है, वो ओपन बाहर है। तो आपको पता है बाहर ओपन है तो यहाँ से सनलाइट जो है वो सनलाइट इसके ऊपर गिरेगी तो यहाँ पे वेपर ज़्यादा बनेगी क्योंकि यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है, जबकि यहाँ पर सनलाइट नहीं गिरेगी इसलिए वहाँ पर वेपर कम बनेगी। तो इसका सेंस यही है कि टेम्परेचर बढ़ने से भी आपका Evaporation बढ़ता है। इसका सबसे बेस्ट कॉमन एग्जांपल है कि गर्मियों में पानी ज़्यादा इवेपोरेट होता है। तो इसके लिए क्या रीज़न है वो सुनो, क्योंकि हमें पता है कि जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स बढ़ जाएगा बेटा। जैसे इसका टेम्परेचर बढ़ा, यहाँ पर जो पार्टिकल्स है उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ी। अब बताओ अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो मोमेंट बढ़ेगा या घटेगा? तो इनका मूवमेंट बढ़ेगा, और मूवमेंट बढ़ेगा तो ये चेंज हो जाएंगे किसके अंदर, लिक्विड से आपके वेपर में। तो इस वजह से ईजिली चेंज इनटू वेपर, इसलिए ये ईजी आपके वेपर में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसके लिए सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है कि गर-, कपड़े जो होते हैं वो गर्मियों में जल्दी सूखते हैं और सर्दियों में लेट सूखते हैं, उसका रीज़न है टेम्परेचर। तो क्या लिखूंगा एग्जाम्पल वो देखिएगा, drying of clothes take place rapidly in summer season than winter, अर्थात गर्मियों में कपड़े सर्दी की तुलना में जल्दी सूखते हैं। इसी के साथ आपका ये टेम्परेचर का पोर्शन भी कंप्लीट होता है। अब आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब हम फैक्टर अफेक्टिंग नंबर थ्री के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिएगा बेटा, अब हम पॉइंट नंबर सी, और पॉइंट नंबर सी में आपका आता है ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। क्या होती है ह्यूमिडिटी? तो ह्यूमिडिटी का मतलब है, सबसे पहले हम ह्यूमिडिटी के बारे में बताएंगे। तो ह्यूमिडिटी का मतलब है कि हमारे इस एयर में कितनी वाटर वेपर है। ह्यूमिडिटी से मतलब अगर हम बात करें तो आर्द्रता होती है, इसका हिंदी अर्थ तो सफोकेशन जो होता है वो एक प्रकार से ह्यूमिडिटी का पार्ट है। तो बताओ क्या होगा इसकी डेफिनेशन? तो इसकी डेफिनेशन हो जाएगी the amount of water vapour, the amount of water vapour present in air, अर्थात आपकी जो एयर है उसमें जो वाटर वेपर प्रेजेंट होती है उसे हम ह्यूमिडिटी कहते हैं। अब आप बताओ अगर एयर में ह्यूमिडिटी पहले से ही है, अर्थात वाटर वेपर पहले से ही है, तो क्या Evaporation होगा? क्या नहीं होगा। इसका मतलब यहाँ पर अब आपका होगा कि रेट ऑफ Evaporation जो होता है बेटा वो इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, ह्यूमिडिटी के। अर्थात अब की बार Evaporation ह्यूमिडिटी के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। इसका सेंस क्या है? तो इसका सेंस यह है कि अगर इन्वायरमेंट में ह्यूमिडिटी इंक्रीज होगी तो आपको पता है रेट ऑफ जो Evaporation है वो डिक्रीज हो जाएगा। या फिर हम कहें कि अगर ह्यूमिडिटी इन्वायरमेंट में लेस है तो फिर ऐसी कंडीशन पर आपको पता है Evaporation मोर होगा। और आपको पता होना चाहिए कि आपके जो रेनी सीजन है, अर्थात बरसात के टाइम पे इन्वायरमेंट में ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, इसलिए वहाँ पर Evaporation कम होता है, इसलिए कपड़े लेट सूखते हैं। जबकि हमें पता है कि गर्मियों में समर जो सीज़न होती है उसके अंदर ह्यूमिडिटी इन्वायरमेंट में कम होती है, इसलिए Evaporation मोर होता है और कपड़े आपके जल्दी सूख जाते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना, ह्यूमिडिटी हमेशा Evaporation के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे कि rate of evaporation decrease with increase humidity in atmosphere, अर्थात आपके एटमॉस्फेयर पर ह्यूमिडिटी बढ़ने से हमेशा Evaporation कम होगा। बताओ इसका एप्लीकेशन क्या है? तो मैंने बता दिया, एप्लीकेशन आपके सामने है। कपड़े के लिए गर्मियों में कपड़े जल्दी सूखते हैं, बरसात में कपड़े लेट सूखते हैं, उसका रीजन है ह्यूमिडिटी। तो इसको हम क्या लिखेंगे वो देखिएगा। तो इसको लिखेंगे long time for drying clothes, अर्थात कपड़ों को सूखने में लंबा टाइम लगता है। किसके अंदर? इन रेनी सीजन, बरसात के मौसम में। इसी के साथ आपका ये पॉइंट नंबर सी कंप्लीट होता है। अब आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब हम पॉइंट नंबर डी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट नंबर डी, और नेक्स्ट पॉइंट नंबर डी में आपका आता है विंड स्पीड, हवा की गति। आपको पता है कि जितनी ज़्यादा हवा होगी Evaporation उतना फास्ट होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि हवा होने से सरफेस के जो पार्टिकल्स होते हैं वो हवा के साथ उड़ जाते हैं, इस वजह से फिर सरफेस पे पार्टिकल्स आएंगे, फिर हवा के साथ उड़ जाएंगे, इसलिए Evaporation हमेशा विंड के साथ ज़्यादा होगा। तो विंड स्पीड के लिए हम क्या लिखेंगे, rate of evaporation is directly proportional to wind speed, अर्थात विंड स्पीड के ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर मान लीजिएगा विंड स्पीड बढ़ेगा तो आपका Evaporation भी क्या होगा, बढ़ेगा। अगर आपका विंड स्पीड कम होगा तो पता है Evaporation भी कम होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि हवा की गति के साथ साथ Evaporation बढ़ता है। और वैसे भी हमें पता है कि अगर आप कभी भी आपने देखा होगा घर पे मम्मी जब पोंछा लगाती है तो पोंछा लगाने के बाद पंखा चालू करती है, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो। बताओ क्यों? क्योंकि पंखा चलाने से Evaporation बढ़ता है, इसलिए वो आपने जो पोंछा लगाया उसमें पानी की वेपर जल्दी बन जाएगी। तो इसलिए ध्यान रखना वेपर हमेशा जो है विंड स्पीड के साथ साथ बढ़ती है। तो अब हम यहाँ पर लिखेंगे क्या, कि increase in speed of wind, अगर हवा की स्पीड बढ़ेगी तो बताओ क्या होगा, more move, more move particles of liquid, अर्थात more move particles of water, water के जो पार्टिकल्स है वो मोर मूव करेंगे किसके साथ, विद विंड, विंड के साथ। अब बताओ अगर वो ज़्यादा विंड के साथ वेपर करेंगे तो इससे क्या होगा, वहाँ पर इन्वायरमेंट में वाटर की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी और आपका Evaporation कम हो जाएगा। तो ध्यान रखना, increase in speed of wind, more move particles of water vapour with wind, और इसके होने से क्या होगा, आपके Evaporation बढ़ जाएगा। तो इसमें अगर एग्जाम्पल की मैं बात करूं तो बताओ इसमें एग्जाम्पल कौन सा आएगा, तो आपको पता है कि हम पंखे के नीचे जब, और एक एग्जाम्पल बता दूं मैं, गर्मी में जब हमारे पसीना आ जाता है तो हम पंखे के नीचे बैठते हैं तो हमें कूलिंग फील होती है, उसका रीजन भी यही है। तो इसका एग्जाम्पल है क्लॉथ्स ड्राई फास्टर, अर्थात आपके कपड़े फास्ट गति से सूखते हैं ऑन ए विंडी डे, अर्थात हवादार दिन के अंदर कपड़े हमेशा फास्ट गति से सूखते हैं। इसी के साथ आपका ये फैक्टर अफेक्टिंग ऑफ Evaporation भी कंप्लीट होता है। अब आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब हम नेक्स्ट पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिएगा, अब इसका हम कंक्लूजन पढ़ते हैं कि अब तक हमने जो पढ़ा उसका कंक्लूजन क्या है। तो कंक्लूजन में ध्यान रखना बेटा, Evaporation, Evaporation इंक्रीज विथ, बताओ Evaporation इंक्रीज विथ किस किस के साथ इंक्रीज होगा, तो इसमें सबसे फर्स्ट होगा increase in surface area of liquid, liquid का सरफेस एरिया बढ़ने के साथ साथ बढ़ेगा। नंबर टू, बताओ नंबर टू क्या था, इंक्रीज इन टेम्परेचर, टेम्परेचर बढ़ेगा तो भी आपका Evaporation बढ़ेगा। थर्ड क्या था, increase, uh, sorry decrease in humidity, humidity के घटने के साथ साथ आपका Evaporation बढ़ेगा। और फोर्थ पॉइंट क्या था, विंड स्पीड। बताओ विंड स्पीड भी बढ़नी चाहिए या घटनी चाहिए, विंड स्पीड बढ़ने के साथ साथ भी Evaporation बढ़ता है। अब बात आती है यहाँ से कि सर Evaporation जो है वो नेचर ऑफ लिक्विड पर भी डिपेंड करेगा। तो ये पहला कंक्लूजन है। दूसरा कंक्लूजन यह है कि Evaporation also depend upon nature of liquid, अर्थात वो जो लिक्विड है उसकी नेचर पर भी डिपेंड करता है। ऐसा क्यों? Because, क्योंकि आपको पता है कि लिक्विड जो होता है उनमें inter particle force different different होता है। तो because liquid have different inter particle attraction force, अर्थात उनके अंदर जो इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन फोर्स है वो भी डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो अगर मैं बात करूं rate of evaporation, rate of evaporation एक मैंने लिया है अल्कोहल और एक हमने लिया है वाटर। बताओ अल्कोहल और वाटर में से किसका Evaporation ज़्यादा होगा? अल्कोहल का। ऐसा क्यों? क्योंकि सर अल्कोहल जो होता है वो वोलेटाइल, अर्थात ये वोलेटाइल इन नेचर होता है, जबकि वाटर आपका नॉन वोलेटाइल है। ऐसा क्यों? क्योंकि अल्कोहल में पाया जाने वाला इंटर पार्टिकल जो अट्रैक्शन फोर्स होता है वो स्ट्रॉन्ग नहीं बेटा, क्या होता है? वीक होता है। जबकि वाटर के अंदर पाया जाने वाला जो इंटर मोलिक इंटर अट्रैक्शन फोर्स होता है वो स्ट्रॉन्गर होता है, इसलिए यहाँ पर Evaporation लेस होगा और यहाँ पर Evaporation मोर होगा। इसी के साथ आपका ये Evaporation का पोर्शन कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।